ये क्या बात हुई सुनील? कभी तो मुझसे भी कुछ पूछ लिया करो। आज शाम मुझे बहुत काम है। मुझसे पूछे बिना तुमने हाँ क्यों बोला?
ओहो तो अब पूरे दिन घर में खाली ऐश करने पर भी मैं तुमसे पूछूँ कि बिज़ी तो नहीं हो? अरे फालतू का मेलोड्रामा नहीं चाहिए मुझे। टाइम से तैयार रहना। उसे सच में आज बहुत काम है बेटे, तू अकेले चला जाना। पहले पैसे कमाकर इनके खर्चे उठाओ और फिर नाटक देखो जरा।
दोनों बाप बेटे हमेशा की तरह दोनों सास बहू को कड़वी बातें सुनाकर ऑफ़िस चले जाते हैं, जिसकी अब आदत होने पर वो दोनों भी किसी से कुछ बोले बिना अपने काम में लग जाती हैं। इसी तरह सुबह से शाम हो जाती है। मम्मी, समझ नहीं आ रहा। इतने सारे काम पड़े हैं जो कल सुबह तक अगर पूरे नहीं किए, तब भी हम पर ही इल्ज़ाम आएगा। और अगर पार्टी में नहीं गई, तब भी सुनाएँगे।
अरे इन कहो की तो आदत हो गई है बेफिजुल काय काय करने की। तू तैयार हो जा, काम मैं संभाल लूँगी।
अब नेहा सुनील के घर वापस आने से पहले ही तैयार हो जाती है, जिस पर वो सुनील के आते ही पार्टी के लिए चले जाते हैं। वहाँ पहुंचकर हमेशा की तरह सुनील अपने दोस्तों में बिज़ी हो जाता है और नेहा एक कोने में खड़ी रहती है। रात बीतती है और अगली सुबह एक बार फिर वही रूटीन शुरू हो जाता है। इन लोगों को हमारे काम और ज़िंदगी की कोई अहमियत क्यों नहीं है? इन्हें कब समझ में आएगा कि घर में रहने वाली औरतें सिर्फ़ आराम नहीं करती?
बेटा मेरी तो उम्र बीत गई यही सोचते हुए, पर आज तक ना वो बदले और ना जवाब मिला।
लेकिन माँ, समय हमेशा एक जैसा नहीं रह सकता। इन्हें बदलना होगा। सुबह से शाम होती है और फिर रात। इसी तरह दिन बीतने लगते हैं। एक शाम सुनील और उसके पापा ऑफ़िस से जल्दी घर वापस आते हैं, तब
हमें पार्टी में जाना है, सूट प्रेस करके दे दो और जल्दी तैयार हो जाओ। अरे तुम भी और घंटों मत लगाना, समझे?
इसके आगे नेहा या सास को बोलने का कोई भी मौका ना देते हुए दोनों वहाँ से चले जाते हैं। कुछ देर बाद चारों पार्टी में पहुँच जाते हैं।
यहाँ सब समझदार और पढ़े लिखे लोग हैं, कोई बेवकूफ़ी करके मेरी नाक मत कटवाना। और तुम तो खासकर अपनी ज़ुबान काबू में रखना, बहुत चलने लगी है आजकल।
आप लोगों की शायद हमेशा हर जगह हमें इंसल्ट करने की आदत बन गई है।
अच्छा, जब शॉपिंग पर मेरे ही पैसे उड़ाती हो तब ये बगावत याद नहीं आती होगी। काम न काज के दुश्मन अनाज की।
ऐसा बोलकर सुनील अपने दोस्तों के साथ चला जाता है और ससुर भी ऑफ़िस के लोगों के साथ गपशप में लग जाते हैं। लेकिन सुनील की बात से परेशान नेहा और उसकी सास वहीं एक कोने में खड़ी रहती हैं।
शांत हो जा, कर ही क्या सकते हैं। चल कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, गुस्सा उतर जाएगा।
जैसे ही नेहा और सास कोल्ड ड्रिंक लेने पहुँचती हैं तो उन्हीं के बराबर में अल्कोहल का काउंटर देखकर नेहा का चेहरा चमक उठता है। वो मुस्कुराकर सास के कान में कुछ कहती है और दोनों पीना शुरू करती हैं। कुछ देर बाद दोनों चिल्लाते हुए अपने अपने पतियों को ढूँढने लगती है।
कहाँ है सुनील? देख, तेरी असलियत आ रही है। कहाँ है सुनील के पापा? देखो, तुम्हारी शामत आ रही है।
ये नज़ारा देखकर पार्टी वहीं थम जाती है। सब लोग उन्हें ही देखने लगते हैं।
ये है मेरे पति। अरे काहे के पति? इनसे शादी करके तो मेरी किस्मत है फूटी। और ये मेरे पति, जिन्हें पति बोलने में मुझे आती है शर्म बड़ी। चलो, आज आप लोगों को इनके असली रूप से मिलाते हैं, जिसमें ये अपनी पत्नियों की रत्ती भर भी इज़्ज़त नहीं करते। हर समय उन्हें खरी खोटी सुनाते रहते हैं। हर जगह बिना मौका और माहौल देख उनकी उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट की धज्जियाँ उड़ाते रहते हैं। क्या बोलते हो कि घर में रहकर हम करते ही क्या है? अगर ऐसी बात है तो कल से खुद अपने कपड़े धोना, प्रेस करना, सब्ज़ी खरीदना, खाना बनाना और पसंद ना आने पर दोबारा बनाना, जैसे <laughs> हम करते हैं ना। फिर घर की सफ़ाई, सारा सामान अपनी जगह रखना, जो तुम्हारे फेंकने पर हम करते हैं। और फिर फाइनेंस मंत्री बनकर लिमिटेड पैसों में बढ़ती कीमतों के साथ घर का बजट बनाना।
सुनील, इन्हें चुप करा। अपनी तो कोई इज़्ज़त है नहीं, हमारी भी खराब कर रही है।
हाँ हाँ, ये तो और बढ़िया है। अब अच्छे से सुनो।
नेहा, ये क्या ड्रामा है?
ड्रामा तो अभी शुरू हुआ है जी।
सास और नेहा अपने मन की सारी भड़ास निकालने लगती है, जिसे चुपचाप खड़े रहकर सुनने के अलावा ससुर और सुनील के पास कोई चारा नहीं होता। बहुत देर तक यही सब चलने के बाद आखिर में दोनों सास बहू बेहोश हो जाती हैं। अगली सुबह सिर दर्द के साथ दोनों की नींद अपने अपने कमरे में खुलती है, जिस पर उनके पति उन्हें हॉल में लेकर आते हैं।
आह, मेरा सिर इतना दर्द क्यों कर रहा है?
मेरा भी।
इतनी देर में ससुर दो ग्लास नींबू पानी लेकर रसोई से बाहर आते हैं।
ये लो नींबू पानी, इससे सिर दर्द ठीक हो जाएगा। हम दोनों आपसे कुछ कहना चाहते हैं।
सास बहू हैरानी से एक दूसरे को देखने लगती हैं, तभी दोनों बाप बेटे उनसे माफ़ी मांगते हुए कहते हैं।
हमें कभी एहसास नहीं हुआ कि अपने ईगो में हम दोनों आप लोगों के साथ कितना बुरा कर रहे हैं। आज से हम भी घर के काम में हाथ बटाएँगे। और नेहा, मैंने तुम्हें जॉब करने से रोका, उसके लिए भी सॉरी। तुम्हें जो करना है करो।
ये सब सुनने के बाद सास बहू मुस्कुराते हुए एक दूसरे की तरफ़ देखती हैं। अल्कोहल वाले काउंटर पर बैठकर कोल्ड ड्रिंक पीकर थोड़ा ड्रामा करते हुए आज इन्हें सबक सिखाई देते हैं।